जूता निकाल के मोदी जी कौ दोड़ा दोड़ा के अब जनता मारेगी और परधान मंत्री के कारियालाई में घुसकर अभी हिसाब लेगी जनता आसी तो नरिंदर मोदी को लगेगी तीन तारिख को लगेगी इनको फासी आईसा मोहर मारेंगी ना जनता और पांच राजी का चुनाओ है ना पांचो एक साथ लटक जाएंगे विकास आज तक नहीं पैदा कर पाए अगर कुछ पैदा ही करना होता तो यह सोधा बेन को न छोड़ देते मद्व परदेश में मद्व परदेश में जब चीरहरण करवा रहे थे भारतिये जनता पाट्टी वाले तब आप लोग कहम मर गए थे तब आप लोग क्यों बात नहीं कर रहे थे देखे विकास की आंधी और 23 में राहूल गांधी राजस्थान में राहूल गांधी जी आ रहे हैं और यहां पर आप एक चीज बताए यह प्रदान मंत्री नरंदर मोधी जी के कहने पर लोग बोट क्यों देंगे क्योंकि इनके कहने पर जब जब देश की जनता ने बोट दिया किसानों के उपर थार चड़न ओर देने का मकिया ज़वानों के साथ में क्या कर दिया भारतीय जंता पार्टी को बोट क्योंसे सपार कि पहुआ है कि हमारा ही मालिक हो हमारा ही को उर हमारा ही चालक हो बीजेपी लाओ विकास लाओ राजस्थान पिछड गया है अशो के लोड लूट लिए विकास क्या है भाई पहले पूछो मोदी जी से विकास क्या है विकास पैदा करने के चक्कर में मोदी जी ने महंगाई पैदा कर दी मोदी जी ने बेरोजगारी पैदा कर दी मोदी जी ने मंदी पैदा कर दी विकास आज तक नहीं पैदा कर पाए अगर कुछ पैदा ही करना ह को तो यह सोदा बेन को न छोड़ देते हैं मोधी जी कह रहे है कि देश में तरक्की हमने कर दी राजस्थान में तरक्की हम कर देंगे और तीन दिसम्बर को कॉंग्रेस के जो ब्रश्टाचारी है उनका हिसाब करना है कैसे कैसे मंजर भी आने लगे हैं गाते गाते लोग चि गौत ही जोड़ा लेना जूता निकालके मोधी जी को दोड़ा दोड़ा के अब जंता मारेगी अध्यूता प्रतोवािछती के निकभयालस 06TV7 हिसाब नहीं घंटा करेगी हुए हिसाब तो मोधी जी से लेंगे हम कारियाले में घुस घुस करें हिसाब लेंगे प्रदाहने वाला गलस है उसके बिड़ोद में लेकिन प्रदान मंत्री नरंदर मोधी क्या कर रहे हैं आप बताईए अरे हिसाब ने घंटा लेंगे हिसाब तो मोधी जी को देना पड़ेगा एक एक पाई का हिसाब देना पड़ेगा गीवियंप का बटन ऐसे दबाओ फासी लगे को अंगरेसियों को लगेगी तीन तारिक को लगेगी इनको फासी अईसा मोहर मारेगी ना जंता और पांच राजी का चुनाओ है ना पांचो एक साथ लटक जाएंगे बिलकुल लगेगी कांगरेसियों को फासी लग जानी चेह उनको नहीं लगेगी बताओ बीजेपी वाला जो कहे अचा आओ यह ना कि सईया बनल कतुवाल तो डर का है बाद थो गांधी एक जो है रैली करके चुने जाते मोधी बतार दिन भर रोट्सो करते हैं जुटो का सरदार है चाम के लिए मोर्त ढूंड लेते हैं दुर्बीन से लेकिन मुख्यमंत्री नहीं पाएंगे हैं इन्हीं कोई चेहरा इन्हीं गहलोत के सामने तिकने के लिए मर्द चाहिए मर्द और इनको ढूंडने से भी कोई नहीं मिल रहा है कोई चेहरा नहीं है राजस्तान में एक ही चेहरा है गहलोत गहलोत मतलब गहलोत के आगे कोई टिकने वाला नहीं है गन्ताँ उनकी कोई मैजिक है मोधी मैजिक को गहलोत सरकार ने खतम करने का काम किया है भारतीय nella साही को कोई काम करेगा तो गहलो सरकार करेगी कि आपके चाचा की सरकार है इस रहें? विकास की पहelect को अडानी जी रोक रहे हैं विकास का सहाब क्योंकि मोदी जी अडानी के नोकर है प्रदान मंत्री नरंदर मोधी परचार करेंगे तो बीजेश का इपाइदा हो और मौ राहूल गांदी यहां उसमें गलत ये कि मैं रे कुछ भी बोल देते हैं क्या गलत का पर बात करते हैं रोजगार पर बात करते हैं मेहिंगाई पर बात करते हैं और मोधी जी सत्तर साल पहले चले जाते हैं रहीएगए को में पोरा हुआ हुआ ने सब्सक्राइब निए परदान मंत्री जी ने करज का बोज लाग दिया एक एक बंदे पर जिस पेंतिस सूका था लादने का काम किया है और गयास भीत हो देश का जितना धन था देश का विकास उकास कुछ नहीं हुआ है भाई विकास के हालात अलग है यहां पर एक बीजेपी एक बार कॉंग्रेस की सरकार आती है तो अपकी बार कॉंग्रेस है तो बीजेपी आएगी रिवाज बदलेगा ऐसे उत्ते प्रदेश में भी था रिवाज बदल गया तो रिवाज जनता बदल देगी क्योंकि जनता सब कि बात करते हैं पर्मोट किया जाएं अगर उजनता की बात करते हे तो बेरोजगारी न कर देते